आपके पास वन प्लस का कोई सा भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप Software update kaise kar सकते हैं अपने फ़ोन में, यानी कि OxygenOS 14, Android 14 update kaise kar सकते हैं।
इसलिए देखिए
अभी मैं आपको दिखा देती हूँ कि अबाउट डिवाइस पे जाके इस टाइप से देख सकते हैं OxygenOS 13.1 आ रखा है, ऑफिशियल वर्जन आपको मिल रखा है।
होने वाला होगा चार नंबर लगते हैं, एक नंबर
यहाँ पे आप क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे मैंने रिज्यूम कर रखा है क्योंकि ये डाउनलोड हो रखा था। इंस्टॉल और डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, आप क्लिक कर लेंगे। इंस्टॉल होने के बाद डाउनलोड का ऑप्शन आएगा, क्लिक कर लेंगे और जब डाउनलोडिंग होगी तो इस टाइप से ये आएगा।
अपने कॉल करना अपना एडजस्ट करना।
अब अबाउट दिस वर्जन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं कि आपको इस वर्जन में क्या-क्या खास मिलने वाला है। तो यहाँ पे ये चीज़ें आपको मिल जाएंगी, ठीक है।
एडजस्ट करना ठीक है, जो भी बोलेंगे उसको ध्यान रखना।
और ये जानना बहुत ज़रूरी है, यहाँ पे और भी चीज़ें लिखी हुई है। आपको अगर समझ में आ रहा है कि हाँ ठीक है ये चीज़, तो आप इंस्टॉल और डाउनलोड कर लेंगे, अदरवाइज़ आप पुराने वाले सॉफ्टवेयर के साथ ही जा सकते हैं, ठीक है।
दो चीज़ें
अभी एंड्रॉयड 13 है, कलर ओएस 13 है, तो यहाँ पे सॉरी कलर ओएस नहीं, OxygenOS 13। तो अभी जो नया मिलेगा आपको OxygenOS 14 Android 14 के साथ मिलेगा। डाउनलोड हो रहा है, वेट कर लेंगे।
उसमें जो व्यक्ति रहते हैं ओनर्स, तो वो अपना इलेक्ट्रिक का व्यवस्था वो अपने मीटर से कर सकते हैं, ये देखते हुए कि उससे किसी के जान माल का खतरा ना हो। लाइन डालना पड़ेगा डॉक्यूमेंट में, बराबर जरूरी है ना। पता चले सीढ़ी से तार लेके आ गया, हम्म? उसमें मेरे को चाहिए
टोटल फाइल आपकी ढाई जी बी से ऊपर की है, तो इसके इसलिए यहाँ पे 10 से 15 मिनट का टाइम लग सकता है।
ये लेने से पहले क्या लेंगे वो भूल जाओ।
तो प्रॉपर आपके फ़ोन में चार्ज होना चाहिए, 30% से ऊपर का, 50% हो 30% हो चलेगा, और इंटरनेट से कर, मतलब प्रॉपर इंटरनेट हो, ठीक है।
अब पहला चीज,
और फ़ोन आपका स्विच ऑफ होके ऑन होगा, आपको वेट कर लेना है। फ़ोन के कोई भी बटन को आपको छेड़ना नहीं है, स्विच ऑफ नहीं करना है, स्विच ऑन करने की कोशिश नहीं करना है, अपने आप स्विच ऑन होगा, बस वेट कर लेंगे, एक्सट्रैक्टिंग हो रहा है।
मैं जितना भी फ्लोर लूँगा उस फ्लोर का जिम्मा जहाँ से काम होना चाहिए उनको ज़्यादा से ज़्यादा दस लाख रुपए दे, बीस लाख दे। अब इकतीस
तो यहाँ पे सारे प्रोसेस कंप्लीट होने के बाद आपको इंस्टॉल नाउ का ऑप्शन मिलेगा, आपको क्लिक कर लेना है।
दो तीन
फ़ोन आपका ऑन होने का वेट करना है, ठीक है, कोई भी बटन को नहीं छेड़ना है, बस वेट कर लेंगे।
बाईस तारीख ठीक था, ओके,
तो फ़ोन आपका यहाँ पे ऑन हो चुका है और अपडेट के साथ आपको क्या-क्या डिफरेंस मिला है इसमें ये आप चेक कर लेंगे,
मार्च मई, छः महीना तीन महीना भी लेते हैं,
ठीक है। अबाउट फ़ोन पे जाएंगे तो देख सकते हैं OxygenOS 14 आपको मिल चुका है
मार्च ट्वेंटी सेवन मई, ट्वेंटी सेवन मई का
और यहाँ पे एंड्रॉयड 13 भी आज एंड्रॉयड 14 आ चुका है।
कौन का फ़ोन आया?
देख सकते हैं। तो इस टाइप से आप यहाँ पे Software update कर सकते हैं। इसी टाइप की इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए आई बटन पे क्लिक कर लेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।